नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहों का प्रभाव व्यक्ति के जीवन पर पड़ता ही पड़ता है और साल 2022 में सभी ग्रहों का परिवर्तन भी होगा। लेकिन साल का पहला दिन आपके जीवन पर क्या शुभ अशुभ प्रभाव डालेगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे कि भाग्य का साथ कितना परसेंट आपको मिलने वाला है। 1 जनवरी का दिन शनिवार है और चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेंगे। जो राहु काल है वो सुबह नौ इक्यावन से सुबह ग्यारह दस तक का है। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह नौ से बारह इक्यावन तक का है। आप कोई भी शुभ कार्य अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं, पर राहु काल में कोई भी काम मत कीजिएगा। इस दिन चूंकि शनिवार है, पौष माह की त्रयोदशी तिथि है, नक्षत्र है ज्येष्ठा। चलिए जानते हैं Rashifal. तो 1 जनवरी से मेष वालों का भाग्य बदलने वाला है, क्योंकि शुभ परिणाम तो मिलेंगे ही, धन की स्थिति भी मजबूत होगी। नया कार्य अगर आप आरंभ करना चाहते हैं तो ये वक्त बहुत अच्छा है आपके लिए, आप कोई भी शुभ कार्य आरंभ कर सकते हैं। लेकिन जो लोग जॉब करते हैं, जो व्यापारी हैं, उनके लिए तरक्की के योग बन रहे हैं और खुशियां ही खुशियां दिखती है। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा वक्त है, क्योंकि आप लाइफ को एंजॉय भी कर रहे हैं, मस्ती भी कर रहे हैं और पढ़ा हुआ याद भी है, तो दोनों ही जगह आपका फोकस है। आपका वैवाहिक जीवन भी अच्छा रहेगा, यानी आपके लिए बहुत खूबसूरत है। लेकिन वृषभ वालों की बात करें तो आपके लिए ये किसी वरदान से कम नहीं है। बस ये समझ लें, आपको लगेगा भगवान आकर आपके सामने सब कुछ रख चुके हैं। जीवन साथी का सपोर्ट मिलेगा, धार्मिक कार्यों में आप हिस्सा लेने के आपको अवसर मिलेंगे, धर्म कार्य में समय व्यतीत होगा और जो विद्यार्थी हैं उनके लिए खासकर बहुत अच्छा वक्त बना हुआ है, तो ये समय शुभ है। अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, विदेशी चीज़ों का कोई काम करते हैं, विदेशी वस्तु का व्यापारी हैं, तो इस समय आपके लिए लाभ योग भी हैं। हालांकि नौकरी में तरक्की के अवसर मिलने के साथ वाहन की प्राप्ति, धन संपत्ति, प्रॉपर्टी, अपना मकान का सुख जैसे भी चीज़ें यहाँ पर होती हुई नजर आएगी। तो यकीनन यह दिन आपके लिए खास है। शिव जी को एक लोटा जल अर्पित करके ही दिन की शुरुआत करें तो उत्तम रहेगी। मिथुन राशि, देखिए अगर आप जॉब करते हैं तो ये दिन बहुत अच्छा है। वैसे तो व्यापारियों को भी समय का फायदा उठाना होगा, आपके ऊपर चल रही है ढैया, तो समय का लाभ जितना ज़्यादा उठा पाएंगे इस पहले दिन के, पहले साल के पहले दिन के, तो उतना ही तरक्की करेंगे। जो लोग जॉब करते हैं, हर कार्य और लक्ष्य प्राप्त करने के लिए आपको थोड़ा और प्रयास करना है, लेकिन कई ग्रह का गोचर आपको जॉब में थोड़ी सी असंतुष्टि दे रहा है। हालांकि लव लाइफ आज के दिन आपके बढ़िया रहेगा, यानी कि साल का पहला दिन आपके लिए यहाँ पर उत्तम है। पर देखिए, सबसे पहली बात तो मन को शांत रखें, दुविधा वाली चीज़ों से बाहर निकलें और शांत होकर जो भी कार्य करेंगे इस दिन बढ़िया रहेगा। हालांकि दोस्तों के साथ पार्टी एंजॉय करेंगे, चीज़ें आपके पक्ष हैं, अपने अपनों के साथ समय व्यतीत करेंगे और अच्छा खाना पीना रहेगा, पर थोड़ा सा आपको शांत रहकर धीरे धीरे आगे बढ़ना है, फूक फूक कर कदम उठाना ये बहुत आवश्यक है। कर्क राशि, देखिए ये दिन क्या है ना कि आपके जो शुक्र सूर्यदेव हैं शुक्र के साथ छठे भाव में हैं, शनिदेव भी बुध के साथ सप्तम भाव में है। तो पहले ही दिन अष्टम भाव में गुरु का भी गुरु बृहस्पति हैं, तो पहला दिन साल का क्या है, अलग अलग क्षेत्रों में बहुत सारी चुनौतियां दे रहा है, थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव है, लेकिन जो लोग जॉब करते हैं उनको खास कर संभल के रहना होगा। हालांकि लव लाइफ आपका बहुत अच्छा है इस दिन, साल का पहला दिन है, अपने लव के साथ समय व्यतीत करेंगे, अच्छी बातें होंगी, खूबसूरत चीजें हैं। हो सकता है आप उनके साथ दो पल सुकून के गुजारें और उनसे प्रेम का इजहार करें या फिर आप उनसे विवाह करने की सोचें, तो यहाँ पर चीज़ें अच्छी है। वैसे दूसरी तरफ पार्टी एंजॉय करेंगे, लेकिन किसी पर भी अंधा विश्वास ना करें, जरूरत से ज़्यादा अपनी बातें किसी से शेयर ना करें। सिंह राशि, देखिए आपके लिए बहुत शुभ है। साल का पहला दिन ही नहीं बल्कि आने वाले और भी कई दिन हैं, ऐसे चार पांच दिन जो बहुत खूबसूरत रहेंगे, क्योंकि इन दिनों में आपको पहले दिन से ही लाभ के जो योग है वो बन रहा है, जिसके कारण आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती चली जाएगी और इसके साथ ही धन भी आएगा और दाम्पत्य जीवन में सुख है, खुशियां हैं, सुकून है। अपनों के साथ समय व्यतीत करने के अवसर मिलेंगे लंबे समय के बाद और ये चीज़ें आपको सुकून देगा। अगर आप विद्यार्थी हैं तो यकीनन ये वक्त बढ़िया है, बस ये समझ लें कि आपका मन फ्रेश है, पढ़ भी पाएंगे, याद भी रहेगा। जो कन्या वाले हैं उनके लिए ये वक्त बहुत अच्छा है, क्योंकि आपके तमाम कार्यों में सफलता तो मिलेंगे, अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी का सुख भी दिखता है इस दिन, अपनों का सपोर्ट मिलेगा और धन आ रहा है तो थोड़ा वक्त अपने जीवन साथी के साथ भी व्यतीत करें, क्योंकि खुशियों को साझा करने के लिए कोई तो चाहिए और जीवन साथी से बेहतर कोई नहीं, ये बात तो आपको भी पता है। अब देखिए कन्या वालों, इस दौरान आपके दसम भाव में मंगल राहु अधूरे कार्यों को पूरा करवाएगा, आप मेहनत करेंगे उसका लाभ मिलेगा। व्यापारी हैं तो यकीनन चीज़ें आपके अनुकूल है। और पंचम भाव में मौजूद शनि बुध का संबंध, यहाँ पर थोड़े से आप ध्यान दें, संबंधों पर ध्यान दें, लेकिन कार्य क्षेत्र में उत्तम फल मिल रहे हैं जो तुला वाले हैं। आपके लिए चतुर्थ भाव में बुध देव शनिदेव के साथ यक, यकीनन जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए बढ़िया वक्त है, लेकिन करियर में उन्नति तो है पर लक्ष्य को पूरा करने के लिए आपको फोकस भी करना है अपने लक्ष्य पर। और बुध के साथ चतुर्थ भाव में ही शनिदेव भी बैठे हैं, तो ऐसे में जो थोड़ा सा यहाँ पर भ्रम के शिकार हो सकते हैं, तो भ्रम से बाहर निकलिए। कोई भी फैसला लेने के पहले दो बार सोच लें। सिंगल हैं तो अपने लव के साथ आप थोड़ा वक्त बिताएंगे, अपने प्रेम का इजहार कर पाएंगे। हो सकता है इस दिन आप कोई बड़ा डिसीजन लें, तो तुला वालों के लिए यह वो दिन बहुत अच्छा है, लेकिन सोच समझकर कोई भी फैसला लेना, इस बात का ध्यान रखिएगा, नहीं तो बुरे फंसेंगे। वृश्चिक राशि, अब साल का पहला दिन है, सामान्य है।
हालांकि आपको आपके कार्य क्षेत्र में मनचाहे परिणाम मिलेंगे, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा मेहनत भी करना होगा। अब दसम भाव पर गुरु बृहस्पति की दृष्टि है, तो जो लोग जॉब करते हैं ना, उनके कार्य क्षेत्र में उन्नति देने वाला ये वक्त रहेगा। आपके कार्य क्षेत्र में आपकी उन्नति होगी और मान सम्मान, प्रतिष्ठा, पुरस्कार, ये सब कुछ आपको इस दिन हासिल हो रहा है। हालांकि आपके सीनियर का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन का थोड़ा ध्यान बनाए रखें, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके रिश्तों में थोड़ी सी दूरियां दिखती है, तो उन दूरियों को हटाना आपके ऊपर है। तो दूरियों को करीब भी रिश्तों में बदल सकते हैं। वैसे विद्यार्थियों के लिए ठीक है, पर कहीं ना कहीं मन का भटकाव है, थोड़ी सी चंचलता है, तो थोड़ा पढ़ाई भी करें, गायत्री मंत्र पढ़ें। धनु वालों, आपके लिए ये दिन बहुत खास है, क्योंकि उन्नति है। अभी तक आपने जो भी स्थिति चीज़ें आपकी गड़बड़ हुई है उनको आप सुधार करना चाहते हैं, ये दिन अवसर बढ़िया है। आप तमाम चीज़ों के पीछे छोड़कर आगे बढ़ेंगे एक नई शुरुआत के साथ। शनिदेव की कृपा भी मिल रही है। जॉब करने वाले लोगों के लिए अच्छा वक्त है, लेकिन थोड़ा सा आलस्य भी है, तो मन काम में नहीं लगेगा, तो मन को काम में लगाइए। साल का पहला दिन है, जैसा करेंगे पूरा साल ही वैसा रहेगा। इसलिए समय पर अपने लक्ष्य को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना है। दिन की शुरुआत ही अगर शिव जी को एक लोटा जल अर्पित करके करें तो उत्तम रहेगा। घर के सदस्यों के साथ बेवजह तर्क वितर्क मत कीजिए और इस समय आप जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं, जरा सोच समझकर कोई बड़ा फायदा आप यहाँ पर कदम उठाइएगा, नहीं तो कहीं प्रतिकूल स्थिति ना हो जाए, ध्यान रखिएगा। मकर राशि, मकर वालों आपके लिए ये दिन मिला जुला हुआ फल लेकर आया है, क्योंकि देखिए शनिदेव आपसे एक्स्ट्रा मेहनत तो करवाएंगे, ज़्यादा मेहनत करवाएंगे, और बुध भी बैठे हैं तो यकीनन विदेशी यात्रा, विदेशी जमीन से लाभ, लंबी दूरी की यात्रा, पार्टी, पिकनिक, एंजॉय, ये सभी चीज़ें हो रही हैं आपके जीवन में। अब सबसे अधिक कार्यस्थल पर आपका बस थोड़ा सा पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ें, शत्रुओं पर नजरें बनाए रखें, चेहरे पर मुस्कुराहट रखें। साल का पहला दिन है तो ये चीज़ें आपके लिए ज़रूरी है। तो क्या होगा, आपकी समस्याओं से आप बाहर निकल पाएंगे, नहीं तो थोड़ी टेंशन में पड़ेंगे। जो विद्यार्थी हैं, बेहतर प्रदर्शन हो रहा है आपका पढ़ाई लिखाई में, बस धन की बर्बादी मत कीजिएगा, क्योंकि इस समय ज़रूरत से ज़्यादा मस्ती तो अच्छी है, पर बहुत ज़्यादा खर्च करना सही नहीं है। बर्बादी ना करें, धन बचाएं। कुंभ राशि, देखिए पहला ही दिन है साल का, तो ऐसे में छोटे छोटे बदलाव तो आ रहे हैं, पर जो लोग जॉब जॉब करते हैं कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा सावधान रहिएगा, किसी के साथ कहीं विवाद ना हो जाए, कहीं कोई टेंशन ना हो जाए, क्योंकि नकारात्मक प्रभाव आपके पूरे इतने दिन से जो आपने एक बनाया हुआ है अपना अलग पहचान, उस पर पड़ेगा। इसका आपको ख्याल रखना है। जितना संभव हो आप सबसे बेहतर संबंध बनाकर चलें, चेहरे पर मुस्कुराहट रखें। हालांकि लव लाइफ इस दिन आपकी बहुत अच्छी है और अपनापन थोड़ा है, लेकिन किसी को भी किसी भी रिश्ते में अपनेपन की कमी ना खलने दें, ये बहुत आवश्यक है। तो गिले शिकवे भूल कर एक नई शुरुआत करें। विद्यार्थियों को खासकर थोड़ा पढ़ाई कीजिए, गायत्री मंत्र पढ़िए, पढ़ा याद रहेगा। मीन राशि, अब देखिए यहाँ पर यह महीना जो जनवरी का महीना का पहला दिन है नया साल का, तो आपके लिए अच्छा तो है क्योंकि अपार सफलता आपके करियर में और दसम भाव में कई शुभ ग्रह की स्थिति यकीनन आपके अधूरे कार्यों को पूरा करवाएगा आपसे। वैसे तो सफलता इस दिन मिलेगी, नया साल का पहला दिन है तो आप यकीनन आपके लिए ये समय अच्छा है। प्रेम वैवाहिक जीवन में आपको बेहतर परिणाम भी मिल रहे हैं और चीज़ें जो आपके लग रही थी आपको कि सब कुछ खत्म हो रहा है वो एक बार फिर से आपको प्राप्त होगा। तो आपको बेहतर परिणाम मिल रहे हैं। खासकर जो विद्यार्थी हैं, गायत्री मंत्र जरूर पढ़िए, भगवान को प्रणाम कीजिए और एक नई सोच के साथ नए समय का शुरुआत करें, क्योंकि बाहें फैलाए आपका ही इंतजार कर रहा है। तो हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।